नमस्कार बहुत स्वागत है आपका स्पेशल रिपोर्ट में मैं हो रिनू नेतन न्याहों को इरान से एक बहुत बड़ा जटका लगा है इरान में रहने वाले यहूदी अब इसराइल से लड़ने को तयार हैं दुनिया में बहुत कम लोग जानते होंगे कि इसराइल के आबादी इरान में रहती है और यहां एक यहूदी सांसत भी है अब इरान की इसी यहूदी सांसत ने इसराइल के प्रधान मंतरी नेतन न्याहों को धमकी दी है और कहा है कि अगर इरान पर हमला करने की कोशिश की तो इसराइल का वजूद ही मिटे जाएगा इसराइल को मिचा देगा इरान का यहूदी लड़ा का 1 अक्टूबर 2024 को 2000 बलिस्टिक मिसाइलों से हमला करने वाला इरान क्या इसराइल पर फिर भैंकर हमले करने जा रहा है ऐसे दावे क्यों किये जा रहे हैं कि इरान के सवर्थन में यहूदीयों का एक वर्ग इसराइल का वजूद मिटानी की तैयारी में जूट गया है क्या वाकई इरान के सुप्रेम लिडर अली खामनई के पास यहूदी ब्रिगेड है जो इसराइल का वजूद मिटा सकती है यह दावे और कयास इसलिए लगाए जा रहे हैं क्योंकि इरान में एक यहूदी सांसद ने ऐसा बयान दिया है जिसने प्रधान मंतरी नेतनियाहू के साथ साथ रक्षा मंतरी योग गैलन्ट और इसराइल के टॉप कमांडों के होश उड़ा दिये हैं इरान के इस एहूदी सांसद का नाम हुमायू सामेह या नजफाबादी है जिसने प्रेस ट्रीवी पर बहुत बड़ा दावा कर दिया है खाम नई की यहूदी ब्रिगेड नेतनियाहू से लेगी बदला एरान में एक यहुदी सांसद हिमायू सामेह या नजभाबादी ने इसराइली प्रधान मंतरी वे नियामिन नेतनियाहू को धमकी देते हुए एक अक्टूवर को मिसाईल हमले का जबाब में अगर तेश एरान पर इसराइल हमला करता है तो ये नियाहू सरकार के मुर्खता साबित करने वाला खदम साबित होगा यहुदी सांसद हुमाईू ने नेतनियाहु सरकार को चेताउनी देते हुए प्रेस टीवी पर कहा है कि इसराइल को एक बार फिर से एरान नया हमला करके चौका सकता है हुमाईू नस्वाबादी ने यहां तक दावा किया है कि इसराइल के वज़े से पूरे पर्श्रिम एशिया में चौतर फा युद्ध शुरू हो सकता है कई लोगों के दिमाग में सवाल कौद रहा होगा कि इरान में यहुदी कहां से आगे हैं और यहुदियों के कट्टर दुश्मन माने जाने वाले इरान का साथ यहुदी क्यों देंगी हम आपको एक चौकाने वाला आकड़ा दिखाते हैं जो साबित करता है कि इरान में मौजूद यहुदी पूरी तरह से इरान के सुप्रेमिलिटर अली खामनेई के वफादार हैं वो जितनी मुहबत अली खामनेई से करते हैं उससे कहीं जादा नफरत इरान के यहुदी ने तन्याहू और इसराइल से करते हैं जरा देखिए इस वक्त इरान में कितने यहुदी रह रहे हैं साल 2022 में जारी हुए आंकडों के मताबिक इरान में इस वक्त 9200 से जादा यहुदी रहते हैं पश्चमी अश्या में इसराइल के बाद सबसे जादा यहुदी इरान में ही रहते हैं 1948 तक एरान में एक लाक यहुदी रहा करते थे लेकिन बदले हालातों की वजह से अब एरान में 9200 यहुदी बचे हैं एरान में रहने वाले यहुदीों को एरान का वफादार माना चाता है इसलिए इरान के यहुदी सांसद हुमायू सामेह याह नजफाबादी दावा कर रहे हैं कि इरान को इसराइल नहीं हरा पाएगा इरान का खुर्रम चैलेंज जी हाँ इरान की चौथी पेड़ी के खुर्रम शेहर मिसाइल के आने के बाद से ही इरान का कॉंट्विडन्स हाई है इरान की हाइपरसोनिक मिसाइल की ताकत भी जोड़ है जिसके आगे कभी कभी आयरेड डोम भी नाकाम हो जाता है खामनेई का खुर्म चैलेंज इरान को हराने वाला पैदा नहीं हुआ एक अक्टूबर को इसराइल पर मिसालों की बारिश करने वाले खामनेई भी अब आर पार की जंग करने को आमादा हो चुके हैं मिडलिस्ट के दावों के मताबिक इरान को लग रहा है कि अगर इसराइल पर जल्दी ही दोबारा अचैक नहीं किया तो इसराइल इरानी सेना के टॉप कमांडर और नेताओं को भी उसी तरह से टारगेट किलिंग कर सकता है जैसे हमास और हिजबुला के धाकर नेताओं और कम बारा हमला कर सकता है अब आप जरा ये जान लीजिए खामनई मिसालों से ही इसराइल पर हमला करने पर क्यों उतारू है इरान का जरा ये वीडियो देखिए इस वीडियो के बारे में इरान का दावा है कि ये सुरंग बंकर जमीन से 500 मीटर की गहराई में एक पहाड़ी के नीचे मौजूद है इस सुरंग बंकर में इरान के एफ-4 फैंटम जेट से लेकर क्रूज बलिस्टिक और हाइपरसोनिक मिसाईलों को साफ देखा जा सकता है इस वीडियो में ये भी दिखाया गया है कि इरान की मिसाईलें जबरदस्त हमला करने जा रही हैं इरान की ये मि स्टेटिक और इंटेनेशनल स्टेडिज यानी CSIS में मिसाईल ट्रेट पोजेक्ट की 2021 की रिपोर्ट के मताबिक इरान के पास हजारों बलिस्टिक और क्रूज मिसाईले हैं जिनकी रेंज अलग अलग है इसी साल अप्रैल 2024 में इसराइल पर किये गए इरान के पहले हमले के बाद इरानी नियूज आउटलिट ISNA और दे इरान प्रेमियर के जरी इरान की मिसाईल श्रमता के बारे में जानकारी दी थी जिसमें इरान के ऐसी नौ मिसाईलों को दिखाया गया था जो इसराइल को पूरी तरह से तबाह कर सकती हैं और इरान ने ऐसा करके भी दिखा दि आमेरीकी वायू सेनए के जररल केनित मेकनजी ने 2023 में कॉंडिस को बताया था कि एरान के पास 3000 से जादा बलिस्टिक मिसाईले हैं। ये रिपोर्ट 2 साल पहले की हैं अब तो और भी जादा बलिस्टिक मिसाईले इरान के पास हो सकती हैं। कुछ रिपोर्ट में तो यहां तक दावा किया गया है कि एरान के पास दो लाग से ज़ादा मिसाइले हैं जो इसराइल को आसानी से तबाह कर सकती हैं इरान की सबसे नए मिसाइलों में मीडियम रिंज की बलिस्टिक मिसाइल खुरम शहर ने इसराइल के होश उड़ा दिये हैं इरान के खुरम शहर के नाम पर बनी खुरम शहर मिसाइल के रिंज 2000 किलो मिटर है खुरम शहर मिसाइल की स्पीड 9878 किलो मिटर प्रती घंटे से 19756 किलो मिटर प्रती घंटे के बीच है जो इसराइल पर बहुत भारी सावित हो सकती है वह यह शहाब थ्री मिसाइल की रेंज 1300 किलो मिटर है जो 8640 किलो मिटर की रफतार से हमला करती है जबके शहाब चार की रेंज दो हजार किलो मीटर जो धुनी से तीन गुना रफ़तार से हमला करती है इमाद की रेंज एक हजार साथ सो किलो मीटर है इसकी स्पीड का खुलासा नहीं किया गया है जबके एरान के हाईपोसोनिक मिसाईल फता मिसाईल के अधिक्तम स्पीड 16,000 किलो मीटर प्रती घंटे होती है ये मिसाईल हाईपोसोनिक गती से उडान भरती है फता मिसाईल साउंट की चाल से पांच गुना तेज रफ़तार से उडान भरती है इसके अलावा इरान की इमाद और गदर मिसाइल ने इसराइल पर पहले चरण का हमला करके इसराइल को चौका दिया था वही इरान के खाइबर शेकर ने इसराइल के तीन सेन्य अड़ो को एक अक्टूबर के दिन जबरदस्ट नुकसान पहुँचाया था वही इरान के हज कासिम मिसाइल भी इसराइल के ताबूत में आखरी किल ठोक सकती है हज कासिम की रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के मिसाइल हमले के भीसर खत्रे को देखते हुए अमेरिका और इसराइल ने युद धस्तर पर रणनीती तयार की है सूतरों के मुताबिक अमेरिका और इसराइल में एक सीक्रेट डील हुई है जिसके तहट इसराइल फ्रंट पर रहकर इरान के अंदर हमले करेगा और अमेरिका इरान के अंदर ग्रिह युद्ध की आग भढ़काएगा अमेरिका और इसराइल ने मिलकर इरान के खिलाफ इस टू फ्रंट वार की तैयारी पूरी कर ली है 10 अक्टूबर को देर रात इसराइली सेक्यूरेटी कैबिनेट की बैचक होई इस सेक्यूरिटी कैबिनेट की बैचक में इरान पर हमलों के मुद्दों पर वोटिंग हुई पूरी कैबिनेट ने इरान पर हमले का समर्थन किया है इस बैचक को इरान पर हमलों से पहले अंतिम बैचक कहा जा रहा है संकेत साफ है कि इसराइल के प्लैन में अब कोई बदलाव नहीं होने वाला है इसराइल के रक्षा मंतरी योग गैलन्ट ने सबसे विनाशक संकेत दिये हैं गैलन्ट ने कहा है कि स्वर्गे के दौर खुल चुके हैं सही समया चुका है इस बयान का मतलब माना जा रहा है कि इसराइल इरान के परमालों स्वर्यंतरों पर हमले करने वाला है इसराइल ने ऐलान कर दिया है कि प्रॉक्सि इरान के हाथ पैर है अब इने काटने के बज़ाए इनका सिर कुछलने का वक्त आ चुका है इस्राइल के लिए सबसे बड़ा खतरा है इरान, क्योंकि एरान की वजह से ही इसराइल को साथ व्रंट पर जंग लड़नी पढ़ रही है इसराइल को लिबनान, गाज़ा पर्टी, इराक, वेस्ट बैंक, सीरिया, यमन, और इरान से जंग लड़नी पढ़ रही है इन सब का शक्ति किंद्र तहरान है और अगर तहरान को खत्म कर दिया गया तो इसराइल के इन दुश्मनों की ताकत अपने आप खत्म हो जाएगी अब देखना होगा इरान इसराइल पर पहले बड़ा हमला करता है या फिर इसराइल इरान का वही हाल करेगा जो घाजा और लेबनान का इस वक्त हो रहा है इसराइल ने लेबनान के बारजव में बहुत बड़ा हमला किया इडियाफ की एरस्ट्राइक में कई बहु मंजराइ मारते जमी तोस हो गई तो बहुत दक्षणी लेबनान के नकौरा में भीषण लड़ाई चारी है दक्षणी लेबनान में तनात सयुक्त रास्ट की शांती सेना के हेड़क्वाडर पर भी हमला हुआ और यहां तनात एक जवान को भी कोली लगी वार जोन की तरह ही डरावना अपडेट इरान से आया है एक अक्तूबर को इरान ने जहां टार्गेट सेट किये थे वही पर 200 मिसाइले की री फटी और इसराइल धुआ धुआ हो गया लेकिन अब खामनेई के ओर्डर पर मिसाइले जिस लोकेशन पर हमला करेंगी इसकी कोई गारंटी नहीं है क्योंकि बटन दबने के बाद इनी मिसाइलों को इसराइल कंट्रोल में लेकर टार्गेट सेट कर सकता है ये तो बिल्कुल ताज़ुब की बात है लेकिन याद करिए कि कैसे बेरूत में हिजबुल्ला लड़ाकों के पेजर फटने लगे थे कैसे उनके वाकी टॉकी बंबन गए थे इसराइल इरान को भी उसी तरह दहला सकता है इसकी रिहलसल हो गई है इसराइल हमास और हिजबुल्ला के बाद तीसरे नमबर पर तहरान का दहलाना तै है इसराइल से दुश्मनी कितनी भारी पड़ती है ये गाज़ा की इन तस्वीरों से समझी है यहां पर एर स्ट्राइक हुई है ये आप देख सकते हैं अभी लोग जो जखमी होए हैं उनको निकाला जा रहा है एक रिस्क्यू उपरेशन चलाया जा रहा है लगातार इसराइल की तरफ से हमले किये जाना है और हिजबुल्ला भी लगातार इसराइल पर नौर्थ के साइड से हमले कर रहा है तो फिलाल ये जो आप इरिद गित देख रहे हैं ये रिलीफ इंड रिस्क्यू उपरेशन की टीमे हैं जो यहां पर अभी पहुची है अभी ये क्या पना मुश्किल है कि अंदर क्या हुआ है लेकिन यहां से ये है ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट शुकरवार रात से उढ़ा जबालिया में बारूदी जलजला अब जाकर शान्त हुआ लेकिन इसकी चपेट में आकर 22 लोग बेमौत मारे गए नब्बे की जिंदगी दाउं पर लगी है इसराइल इसी तरह वेस्ट बैंक में हमास को बेहरहमी से फीट रहा है लेकिन राफ़ा में कासिम ब्रिगेट जोरदार पलटवार करने लगी है कासिम ब्रिगेट ने इसराइल के दो टैंक और बुल्डोजर के चीथलो उड़ा दिया है अलजनैना इलाके में यासीन 105 अंटी आर्मर विस्पोटक गोले का इस्तमाल करके इसराइली सेना के दो मरकावा टैंक और एक D9 बुल्डोजर को बर्बाद किया गया है अलगी हमास और हिजबुल्ला दोनों को तहरान से आई अलर्ट ने सन कर दिया है एरान में 11 अक्तुबर को कुछ ऐसा हुआ जिससे एरान की मिसाईल लॉंच तो होगी लेकिन भटेगी वहाँ जहां नेतन याहू चाहेंगे इस बुल्ला के रॉकेट उड़ेंगे लेकिन भटेंगे वहाँ जहां इसराइल के आर्मी तै करेगी हमास और हूती के हत्यारों का यही हाल होने वाला है इसराइल के दुश्मन अब अपने ही हत्यारों से जलेंगे नेतर याहू ने साइबर युद्ध शुरू कर दिया है इसराइल हाइटेक लडाई से सभी दुश्मनों का सफाया करने जा रहा है पहले घजा, फिर बेरूद, और अब तेहरान का नंबर इसराइल के टार्गेट सेट है, टाइमिंग फिक्स है, तबाही का लेवल भी लॉक है एक-एकर दुश्मनों का सफाया, शेहरों की बरबादी, दुश्मन ग्रुप की पूरी लीडर्शिप का खात्मा नेतर याहू ने हमास और हिजगुला को जिस तरह खुचला है, उससे भी खौफनाक अंजाम इरान को भुगतना पड़ सकता है इसका ट्रेलर 11 अक्तूबर को इसराइल ने दिखा दिया है, शनिवार को इरान की वार्ड लाइफलाइन हैक कर दी गई थी इसराइन ने ऐसा कुछ किया, जिससे तहरान में कोहराम मच गया आधी रात को इसराइल वार रूम ने ये मैसेच सोशल मीडिया पर पोस्ट कर, तहरान को थ्रेट से अलर्ट भी कर दिया है तो इरान में साइबर अटैक हुआ इस अटैक के माइने क्या है कि एरान में सब कुछ इसराइल कंट्रोल कर सकता है डीटेल डरावनी है इसराइल के दुश्मनों के लिए भैयानत जानेंगे नेतन याहू का मोस्ट पौवफुल वार प्लैन दोसो मिसाइल हमलों के बाद का प कुछ ऐसे मिसाइल और रॉकेट प्रोजेक्टाइल होते हैं जो बासिंदे जो यहां के हैं इस्राइली उनके घरों तक पहुंच जाते हैं अब आप देखिए तस्वीर कि जो यहां पर मिसाइल गरी उसकी वज़े से यह जो सोलर सिस्टम है पानी गरम करनी के लिए बेसिकली कर दिया है रॉकेट स्ट्राइक देर रात में शुरू हुई और भोर तक इस्राइल पुजुलसाती रही जब हाइपा में रॉकेट फट रहे थे तब बेरूत में भी बारूदी धमाके से धरती ठर्रा रही थी वेरूत के असमान में काला धुआ 12 अक्तूबर की सुबा तक पुखता रहा इसराइल ने अन्दादू हमले के साथ लिबनान में हिजबुल्ला को 22 शेरों में डेथ वारेंट का इस्तिहार चापा है यह जो आप इरिद गरिद देख रहे हैं यह हर तरफ से तबाही है मैं दूसरे साइड से आपको दिखाने के कोश्च करूँगा यह आप देख सकते हैं यहां की गाड़ियां किस तरीके से बरबाद हुई है क्योंकि यहां पर लगातार इसराइल की तरफ से सिट्राइक्स की जा रही हैं और यहां पर इसराइल को लगा था कि हिजबुला के कमांडर इस एरिया में है और जहां पर भी उनको कोई इन्फॉमिशन मिलती है वो उन्ही इलाकों को बरबाद कर देते हैं और यह आप देख सकते हैं कि यह बिलकुल बड़े पैमाने पर यहां तबाही इस बुला लड़ाकों को खाली करने के आदेश दिये हैं आईडियाफ ने 22 इलाके खाली कर अलवली सागर की तरफ भाग जाने का फरमान सुनाया है दक्षणी लिबनान में इसराइल ने तूफानी हमले शुरू कर दिये हैं इसराइल ने लिबनान के माईसरा केसरवेन पर भीशन हमले किये हैं दक्षिल लिबनान के बारजा में भी IDF ने जंगी जेट से बेहसाब बंबरसा है उधर बेरूत में भी इसराइल बारूत की मात्रा कम नहीं पढ़ने दे रहा है इस बीद बेरूत में मारे गए हजबुला के टॉप कमांडर्स और इरान के कमांडर के शबू के शिनाख भी हो गई है इरान की इसलामिक रेवलूशन गाड्स कॉप्स के टॉप कमांडर अबास निल फुरुशान की डेड बॉडी भी मिल गई है आयार जीसी कमांडर अबास की मौत नसर अल्ला पर हुए हमले में हुई थी कितनी तबाही हुई है यहां पर मैं यहां से दिखाने की कोशिश करूँगा आपको कि यहां पर रॉकेट गिरे हैं और रॉकेट की वज़ा से आप देख सकते हैं बिल्डिंग्स में यहां पर क्यात तबाही हुई है सब कुछ बिखरा पड़ा है और कई लोगों की मौत हुई है इस हमले में और लगातार इसराइल की तरफ से रॉकेट दागे जा रहे हैं और हिजबुल्ला की तरफ से भी अटाक किये जा रहे हैं बेरूत में भीशन ममबारी हो रही है और इस बीच एक बार फिर से इरान ने लिबनान के समर्थन की बात की है इरान के संसत के अध्यक्ष मुहमद बागेर बेरूत में हैं और इसराइली हावाई हमलों से बचे खंड हरूं का दौरा कर रहे हैं बेरूत की बरबादी की तस्वीरे इरान के संसत के अध्यक्ष मुहमद बागेर गालिबफ ने भी महसूस की इरान दौरे पर पहुंचे गालिबफ ने बेरूत में उस जगा का दौरा किया जहां नसरल्ला मारा गया बारूदी खंडर के धेर को देख इरान के पूर्फ सेन्ने कमांडर गालिबफ का खून खौल गया गालिबफ ने नसरल्ला की मौत की जगा से ऐलान किया है कि सुप्रीम लीडर खामनेई ने इसराइल की तबाही तक हिजबुल्ला का युद्व में साथ देने का एलान किया है अपने बार्शन के बाद गालिबफ ने लिबनान के कार्रवाहक पूर्धान मंतरी नजीब मिकाती से मुलाकात की है इस बैठक के बाद हिजबुल्ला के मीडिया उफिसर हज मुहम्मद अफीफ ने ने नितनियाहू को डारेक्ट थमकी दिये इस बाद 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 बयानात अलिदाना खजूला अमा दराइल वाहिए बवजूद मखासिन अस्लिछा फिलम तब तन्तली अला अहट हिजबुल्ला और इरान की धंकिया एक तरफ है और दूसरी तरफ है इसराइल का नेक्स्ट अक्शन इसराइल ने साइबर अटैक के थ्रिलर अक्शन से तहरान की टेंशन बढ़ा दिये इसराइल का साइबर हमला शुरू हो चुका है जो की हर गुजरते दिन बड़ा और विस्पोटक होता जाएगा इरान के साइबर स्पेस के पूर्फ सचिप फिरोजबादी ने इरान इंटरनाशनल के हवाले से दावा किया है कि इरान पर बहुत बड़ा साइबर हमला हुआ है साइबर अटैक के दाइरे में इरान हकूमत का हर महकमा आया है यहां तक कि इरान के न्यूकलिर साइट को भी साइबर अटैक से निशाना बनाये गया है साइबर अटैक की जद में इरान के बंदरगा, ट्रांसपोर्ट, हिंदन सप्लाई सिस्टम तक आये हैं साइबर अटैक का असर तहरान से लेकर इरान के सभी बड़े शेहरों में दिखाई देने लगा है साइबर अटैक के बाद एरान के सभी सीक्रेट उडा लिये गए है मतलब ये कि एरान के हतियारों का रिमोट कंट्रूल अब तेलवीब में है जिसे जब चाहे इसराइल दबाएगा और एरान को दहलाएगा हाइटेक लडाई में इसराइल की साइबर आरमी बेजोड मानी जाती है जो जब चाहेगी तेहरान को कबाल खाने में बदलने का दम रखती है तकनीक के दम से जीते जाते हैं इरान को भी ये पता है इसलिए साइबर अटैक के बाद इरान ने बड़े फैसले देने शुरू कर दिये हैं इरान के उड्डियन मंत्राले ने मुबाइल के लावा किसी भी इलेक्ट्रोनिक डिवाइस पर बैन लगा दिया है यानि प्लेन में पेजर और वाकी टॉकी जैसे इलेक्ट्रोनिक उपकरोनों पर पूरी तरह पाबंदी लगा दि गई है इस बुल्ला के पेजर और वाकी टॉकी को तेलवीब में बैट कर बम बनाकर उड़ाने का नमूना इसराइल पहले ही दिखा चुका है इसके बाद इरान के साइबर वर्ल्ड में सेन्दमारी ने नेतनियाहू की पावर को डबल कर दिया है इरान के सभी हतियारों को हैकर इसराइल इरान से बदला लेना शुरू कर सकता है इसराइल के हाथ अगर इरान की मिसाइल सिस्टम की चाबी होगी तो अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि युद्ध का नतीजा क्या होगा इसराइल से मिले जटके के बाद अमेरिका ने भी इरान पर करारा प्रहार किया है अमेरिका ने इरान पेट्रोलियम कारुबार से जुड़े 6 संस्ताओं पर प्रतिबंद लगाया है अमेरिका ने इरान के 6 जहाजों को ब्लॉक्ट प्रॉपटी के रूप में पहचान भी की है इरान की 10 वित्ते संस्ताओं पर अमेरिका ने बैन लगाया है इनके सतना जहाज के कारोबार भी ठप कर दिये गए है इरान पर मैक्सिमम प्रेशर बना हुआ है इसराइल कभी भी एक अक्तूबर का बदला लेना शुरू कर सकता है अमेरिका इसी ताक में बैठा है कि इसराइल इरान को दहलाए और फिर सूपर पावर शिया आर्क पर अपना टोटल कंट्रोल जमा ले लेकिन इरान भी जुकने को तैयान नहीं इसराइल मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि इरान अपनी सेना लेबनान में उतार सकता है मुहम्मद बागेर गालिबफ की बेरूत विजिट को इसी वार प्लान का सिगनल बताया जा रहा है लेबनान में इरान के आने भर की देर है फिर आरपार का युद्ध शुरू होगा जिसमें सभी लिमिट क्रॉस होनी तैय है इसी के साथ स्पेशल रिपोर्ट में इतना ही नमस्कार